हेलो विवर्स वेलकम बैक टू अबर यूटूब चैनल आज की वीडियो में हम बात करने कि आप अपने फोन में ट्रांस्परेंट लाइप बाल पेपर को कैसे सेट कर सकते हैं जिससे आप अपने फोन को यूज करते हो और आपके फोन की स्क्रीन पूरी ट्रांस्परेंट दिखे वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दें वीडियो को लाइक कर दें चलिए वीडियो को शुरू करते हैं Zimpli आपको Play Store पर आ जाना है Play Store पर सेर्च करना है Transparent Ball Part Transparent Ball Part search करने के बाद मैं आपको Sompling Second Nos पर जो Apps है उसे install कर लेना है यहलिए मैं Apps को install कर दैता हूँ आपको जो Second जी बास पर दिख रही है इसे आप install कर सकते हैं इसे install करने के बाद आप दिखेंगे कि आपका phone पूरा transparent हो जाता है यह install हो रही है ज्यादा MB की नहीं है यह एप इसलिए मैं इसे अब open कर लेता हूँ open होने के बाद simply आपको किसे कुछ settings को allow करना है और apply कर देना है set to desktop पर apply कर देंगे हम इसके लिए तो यह apply हो जाएगी इसके लिए हम transparent mode on करेंगे और यह apply हो चुकी है चलिए देखते हैं यह आप देख सकते हैं कि यह apply हो चुकी है इस तरह से आप अपने phone में transparent live wallpaper का use कर सकते हैं और अपने phone को और भी अच्छी तरह किस्थे customize कर सकते हैं आपको बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि यह आपके phone के बाल पेपर को बहुत ज्यादे अट्रेक्टिव बना देती है वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं नेक्ट वीडियो में त